Hey beautiful people, good morning and welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं Satish और स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। वेल, आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप सभी को मेरी तरफ से एंड हमारी पूरी टीम की तरफ से आप सभी को बहुत बहुत ईद की मुबारक। May this Eid brings a lot of happiness and gives you a power strength to fight with this female supervisor exam और आपका अच्छे से सिलेक्शन हो जाए एंड आपका फाइनली जो गोल है लाइफ का वो अचीव हो जाए। ऑलराइट, सो अगेन आप सभी को बहुत बहुत ईद मुबारक। ऑलराइट, वेल आज के इस रिवीजन क्लास में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं टॉपिक जिसका नाम है Social Evils, ठीक है, जिसमें आप लोगों का child abuse, child labour, female foeticide, infanticide, drug addiction जैसे क्वेश्चन जो हैं वो आपको साथ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, वेल ये बेसिकली देखा जाए तो बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं, बट यहाँ से टोटल आपको एक या दो मार्क्स आना है जैसे कि मैंने आपको बताया। ओके, सो इसके रिलेटेड आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैंने स्पेशली स्पेशलाइजेशन के लिए 3500 प्लस एमसीक्यूज की बुक लॉन्च करी थी, जिसमें मैंने टॉपिक वाइज एमसीक्यूज जो हैं वो अपडेट करे ताकि जितने भी बच्चे female supervisor एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनका स्पेशलाइजेशन से स्पेशली कोई भी चीज ना छूटे। इसमें भर भर के मैंने बुक्स में क्वेश्चंस डाले थे, लेकिन अभी आ, बुक्स के लिए टाइम नहीं है because speed post हम कर रहे थे तो ऑब्वियस सी बात है वो अभी नहीं पहुंच पाएगी आपका एग्जाम से पहले। तो इसीलिए मैंने डिसाइड करा कि मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा अपनी इस बुक की पीडीएफ फाइल, सो that कि आप उस फाइल को प्रिंट आउट कर लो इमीडिएटली और जैसे ही वो आपको मिले आप स्टार्ट कर सकते हो अपनी तैयारी को। ठीक है, देखो एक चीज मैं बता दूं कि या this is very hard to share this file क्योंकि इसमें बहुत सारी मेहनत है। कम से कम महीने डेढ़ महीने का मेरा मेहनत हो जो मैंने इसमें अपडेट करा, इसमें जो मैंने डाला, लेकिन मेरी मेहनत जो है वो आपके फ्यूचर से बड़ी नहीं है। क्लियर? सो मुझे पता है कि बहुत सारे लोग इसका मिसयूज करेंगे, बहुत सारे लोग इसको अलग-अलग चैनल्स पे या अलग-अलग जगह पे इसको अपडेट करेंगे, लेकिन अब वो उनकी है। देखो चोरी करना किसी की फितरत होती है, जिसने करनी है उसने करनी है, लेकिन मैं कुछ लोगों की वजह से अपने मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स हैं जो मुझे आ, मान करते हैं या सम्मान करते हैं, मैं उनके फ्यूचर के साथ इन चीज़ों को देख के इस मतलब इग्नोर नहीं कर सकता। सो that's why मैंने आ, सोचा कि मैं ये शेयर करूंगा आप सबके साथ। तो जिन जो भी बच्चा इसको बाय करना चाहता है वो मुझे मैसेज करे मेरे WhatsApp number seven double zero six double three two seven two four पे। ठीक है, आपको मैसेज करना है सिंपल। और ये जो फाइल है सिंपल मैंने वन फिफ्टी रुपीज इसके रखे हैं और वन फिफ्टी के बाद आपको ये फाइल जो है वो व्हाट्सएप पे सेंड कर देंगे। क्लियर है? तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं भाई आज का लेक्चर। और आज के लेक्चर का हमारा जो पहला क्वेश्चन है that is which of the following is a form of child abuse. ठीक है, देखो मैं आपको एक चीज बता दूं, एग्जाम में बहुत सारे कैंडिडेट को लगता है कि एग्जाम में जो लेवल होता है वो मैटर करता है। भाई लेवल जो है ना वो मैटर नहीं करता, आप लोगों का ओवरऑल प्रिपरेशन मैटर करता है। क्योंकि अगर हम लेवल की बात करें तो एग्जाम में पाँच छः सात सब्जेक्ट है जो आपको आने हैं और पांच सात सब्जेक्ट्स में एक सब्जेक्ट जो होता है वो टफ होता है, सिंपल।
बाकी सभी सब्जेक्ट्स में एवरेज लेवल के, मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस होते हैं। इसीलिए अपनी प्रिपरेशन जब भी करनी है तो रेलिवेंसी पे ज्यादा फोकस करना है कि jkssb किस तरह के क्वेश्चन पूछता है उस पे, ना कि टफ या इजी के बेसिस पे, ठीक है। तो चलिए हमारा जो पहला क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि बताइए नीचे जो दिए गए ऑप्शंस हैं इसमें से कौन सा फॉर्म है चाइल्ड अब्यूज का। तो अगर हम वर्बल अब्यूज देखें, फिजिकल, इमोशनल, तो ये सारे ही आते, ठीक है, ये सारे ही चाइल्ड अब्यूजेस के अंदर आते हैं। इसका जो आंसर है that is all of the above. क्या आंसर है? All of the above. Clear. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है what is the term used to describe the intentionally killing of a newborn baby, ठीक है। मतलब इंटेंशन का मतलब होता है जानबूझ के। तो जब आ, मतलब उस टर्म को क्या बोला जाता है जब जानबूझ के एक नवजात, न्यू बॉर्न होता है जो अभी जस्ट पैदा हुआ है, नवजात शिशु की जब हत्या कर दी जाए या किलिंग हो जाए उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं इन्फेंटिसाइड। क्या बोलते हैं उसको? इन्फेंटिसाइड। क्लियर। चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए the practice of killing a female fetus before birth is known as, मतलब अगर बच्चे को मतलब मां की कोख में ही मार दिया जाए तो उस टर्म को क्या बोलते हैं, ये क्वेश्चन में पूछा है। तो इसका जो आंसर है that is female foeticide. क्या आंसर है? Female foeticide. क्लियर है? ओके। चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is a major factor contributing to child labour। मतलब फैक्टर्स पूछे गए हैं, कॉजेज पूछे गए हैं कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर या कॉजेज है जिसकी वजह से मतलब चाइल्ड लेबर जो है वो होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखें पॉवर्टी हो गया, lack of access to education हो गया, कल्चर नॉर्म्स हो गए, तो ये सारे के सारे ऑल ऑफ the above इसका आंसर रहेगा, ठीक है। क्योंकि पॉवर्टी कहीं ना कहीं है, रीजन है, उसके बाद एजुकेशन का प्रॉपर ना मिल पाना ये भी एक रीजन है, ठीक है। कल्चर नॉर्म्स तो बेशक उतना नहीं आता, लेकिन फिर भी अगर ये दो ऑप्शंस हमें दिख रहे हैं तो जाहिर सी बात है ऑल ऑफ the above फिर आंसर होगा, ठीक है। अगर यहाँ पे बोथ ए एंड बी होता तो हम बोथ ए एंड बी करते, लेकिन वो नहीं है, इसलिए ऑल ऑफ the above इसका आंसर होगा। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following substances is considered a highly addictive drugs, ठीक है। देखो पूछा गया है कि नीचे जो सब्सटेंस दिए हैं, जो पदार्थ आपको दिए हुए हैं, बताइए इसमें हाईली एडिक्टिव, एडिक्टिव होता है जिसकी लत लग जाना, ठीक है। हाईली एडिक्टिव ड्रग जो है वो कौन से हैं, तो इसमें निकोटीन, अल्कोहल, कोकेन, ये सारे के सारे, इसका आंसर भी ऑल ऑफ the above होगा, ठीक है। ये सारे के सारे जो सब्सटेंसेस है ये कैसे हैं कि अगर एक इंसान इसे कंज्यूम करे तो फिर वो इसके बिना रह नहीं सकता, वो एडिक्टेड हो जाता है। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए what is a term used to describe the physical, sexual, emotional या psychological abuse of a child, ठीक है। मतलब कौन सी ऐसी टर्म है जिसको हम यूज करते हैं डिस्क्राइब करने के लिए जब बच्चे के साथ फिजिकल, सेक्सुअल, इमोशनल या साइकोलॉजिकल अब्यूजेस वगैरह होते हैं, तो जाहिर सी बात है इसका जो आंसर है that is child abuse. क्या आंसर है इसका? Child abuse. Clear. चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए इसका जो आंसर क्वेश्चन है that is which of the following is a consequences of female feticide. मतलब ये जो फीमेल फिटिसाइड मतलब इंटेंशनली जो किलिंग होती है फीमेल के फीटस में, उससे क्या क्या परिणाम होते हैं। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब होता है परिणाम, मतलब रिजल्ट क्या होते हैं। तो इससे gender इंबैलेंस होता है पहले तो, ठीक है, उसमें क्राइम रेट जो है वो बढ़ता है, किस्म का ये भी तो क्राइम ही है, ठीक है, देखा जाए तो। उसके बाद पॉपुलेशन में डिक्लाइन होता है, क्लियर। तो इसका जो आंसर होगा that will be all of the above. क्या आंसर होगा इसका भी? All of the above, clear. अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is a form of child labour. ठीक है, बताइए कौन सी, मतलब नीचे जो ऑप्शंस दिए हैं इसमें से बताइए कौन सी आ, मतलब फॉर्म है चाइल्ड लेबर की। अगर हम बात करें वर्किंग इन अ फैक्ट्री, ये भी फॉर्म, मतलब ये भी एक फॉर्म है चाइल्ड लेबर की। डोमेस्टिक वर्क, घर का काम, उसमें भी है, वो भी फॉर्म है। उसके बाद कमर्शियल सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन, कमर्शियल का मतलब होता है पैसे देके, ठीक है, तो ये भी एक फॉर्म है चाइल्ड लेबर की। तो इसका आंसर भी क्या होगा? ऑल ऑफ द अबव। क्या आंसर होगा इसका? All of the above, clear. Next जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is a long term effect of drug addiction. Suppose एक इंसान है वो एडिक्टेड है ड्रग्स का, ठीक है, तो अगर वो कंटिन्यूसली उसको ले रहा है फॉर अ लॉन्ग टाइम, तो उसके लॉन्ग मतलब आफ्टर लॉन्ग टाइम उसको किस तरह के इफेक्ट जो है उस ड्रग एडिक्टेड इंसान के अंदर देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले लिखा है इंपेयर्ड कॉग्निटिव फंक्शन। इंपेयर्ड का मतलब होता है मतलब पूरा प्रॉपरली वर्क ना कर पाना, ठीक है। Cognitive word is you is a synonym of your mind, ठीक है। जब माइंड की बात करते हैं मतलब दिमागी, दिमाग काम करना जो है वो कम कर देता है। उसके बाद financially instability and financial instability obviously बात है, पैसा जो है उसकी कमी हो जाती है, क्योंकि इंसान को पैसा चाहिए बट उसकी हेल्थ वैसी नहीं होती कि वो कमा सके, तो इसीलिए इंस्टेबिलिटी हो जाती है फाइनेंस में। उसके बाद deteriorations of physical health, physical health में मतलब डिग्रेड होना शुरू हो जाता है, तो ऑब्वियसली बात है इसका जो आंसर है that will be all of the above, clear. अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is a form of emotional abuse in children. ठीक है, इमोशनल अब्यूज जो है वो मतलब इमोशनल अब्यूज के टाइप्स, फॉर्म्स का मतलब होता है यहाँ पे टाइप्स, मतलब किस किस तरह के इमोशनल अब्यूज जो है वो चिल्ड्रंस के साथ होते हैं वो बताइए। देखो ब्लिटलिंग हो गया, इग्नोरिंग हो गया, थ्रेटनिंग हो गया, ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे फॉर्म है किसके, इमोशनल अब्यूज के, जो बच्चों के साथ होते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा all of the above, clear. चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is a common cause of child labour. तो कॉमन कॉज ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसका जो आंसर है that will be all of the above. क्या आंसर है इसका? All of the above, okay. अगला जो क्वेश्चन है पूछा है बताइए which of the following is a form of physical abuse in children. मतलब नीचे जो ऑप्शंस दिए हैं बताइए उनमें से फिजिकल uh, मतलब फिजिकल अब्यूज के फॉर्म्स आपसे पूछे हुए हैं। तो देखो हिटिंग, बर्निंग, शेकिंग, ये सारे के सारे फिजिकल अब्यूजेस के अंदर ही आते हैं, तो इसका आंसर भी क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव। क्या आंसर होगा इसका? All of the above, clear.
अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए what is a term used to describe the exploitation of children for economic gain. ठीक है, मतलब ऐसा उस मतलब उस टर्म को क्या बोला जाता है जहां पे बच्चे को एक्सप्लॉइट किया जाता है, किसके लिए, पैसे के लिए। पैसा, पैसे गेन, इकोनॉमिक गेन का मतलब होता है जहां बच्चा पैसे कमा के लाए तो उसको बोला क्या जाता है, उसको बोला जाता है चाइल्ड लेबर। मतलब चाइल्ड लेबर जब बच्चे से काम करवाया जाए तो इनडायरेक्टली डायरेक्टली क्या होता है, इकोनॉमिक गेन ही होता है, मतलब पैसा कमा के वो लाएगा, तो क्या बोलते हैं उस टर्म को, उसको बोलते हैं चाइल्ड लेबर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is the consequences of infanticide. Obvious बात है, ये क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं। अगर इन्फेंटिसाइड भी अगर होता है, वो हमने फीमेल फीटिसाइड पढ़ा था, ठीक है, अब यहाँ पे इन्फेंटिसाइड है तो इन्फेंटिसाइड में भी आपकी ये सारे के सारे ऑप्शन जो हैं वो लाई करते हैं। इसका आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए which of the following is a long term effect of child abuse. देखो एक बच्चा है, अगर आप उसके साथ लंबे टाइम के लिए उसके साथ चाइल्ड अब्यूजेस जो घटनाएं जो है, मतलब चाइल्ड अब्यूजेस इंसिडेंट जो है उसके साथ हो रहे हैं, तो मतलब लंबे टाइम के बाद उसको किस तरह के इफेक्ट जो है वो देखने को मिलते हैं। तो इसमें ऑब्वियस सी बात है दैट इज पीटीएसडी हो गया, उसके बाद सब्सटेंसेस अब्यूज हो गया, डिफिकल्टी फॉर्मिंग हेल्थ रिलेशनशिप, ये सारी के सारी चीजें जो है फिर वो बच्चे के अंदर पैदा होने शुरू हो जाती है अगर किसी बच्चे के साथ चाइल्ड अब्यूज जो है वो लंबे टाइम के लिए हो रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, that will be all of the above, ठीक है। सो गाइज ये थे पंद्रह क्वेश्चन। मुझे पता है पंद्रह क्वेश्चंस जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ एक तरह का आप लोगों को मैंने वो बोलते हैं ना ट्रेलर जो है वो दिया है। मैं, बाकी मैक्सिमम मतलब थर्टी फाइव हंड्रेड मैंने क्वेश्चन जो है वो बना के उस बुक में डाले हैं जिसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। तो जिन बच्चों ने अभी तक बाय नहीं करी वो मुझे मैसेज करें मेरे व्हाट्सएप नंबर seven double zero six double three two seven two four पे, ठीक है। मैसेज में आपको सिंपल लिखना है पीडीएफ, तो आपको लिंक मिल जाएगा, सॉरी आपको डिटेल मिल जाएगी, आपको पेमेंट के बाद व्हाट्सएप पे ही हम पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। So guys all the best and once again Eid मुबारक आप सभी को, एंजॉय करो और uh, इस बार एग्जाम को क्रैक करना, okay. All the best guys, thank you so much, take care, bye bye.